Next question. Uh, question says a capacitor of capacity C1 charged up to V volt and then connected to an uncharged capacitor of capacity C2. सवाल ये है कि the final potential difference across each will be, again ऐसे सवाल हम थोड़ी देर पहले, ऑलराइट, अगेन आसान सवाल है, बेसिक्स यहाँ पे क्लियर होने चाहिए। हमने क्या किया कि पहले एक अपना, uh, ये V volt की बैटरी को लगाया एक कैपेसिटर पे, uh, जिसकी कैपेसिटी है C1, इसको फुली चार्ज किया। उसके बाद हमने ये सर्किट ओपन कर दिया और इसको हमने एक और दूसरे कैपेसिटर जिसकी कैपेसिटी C2 है उसके साथ कनेक्ट कर दिया। सवाल ये है कि अब इस केस में इन दोनों के अक्रॉस जो कॉमन पोटेंशियल आएगा यहाँ से यहाँ पे V डैश वो कितना होएगा। पहले हमने बैटरी V के लगा रखी थी, हमें ये potential difference यहाँ से यहाँ तक का ये बताना है, राइट। तो इसमें इस केस में जब आपने पहले इसको V से चार्ज किया तो इसके अंदर जो Q चार्ज स्टोर हुआ, so Q will be equal to C V, C one V, इतना चार्ज आपका स्टोर हुआ है। नाउ जब हमने इसको यहाँ पे कनेक्ट किया दूसरे कैपेसिटर से तो कुछ चार्ज यहाँ से यहाँ उड़ के गया होगा दूसरे में, यहाँ से इधर चार्ज गया होगा, लेकिन इन दोनों प्लेट्स के ऊपर चार्ज जो है वो आपका कंजर्व रहेगा, विच मीन्स जो अपना फाइनल चार्ज बनेगा इस केस में, क्यू टू, वो बनेगा C one plus C two multiplied by V dash, या फिर इसको ऐसे लिख सकते हैं will be equal to C one V dash plus C two V dash, और वी डैश आपका नया कॉमन पोटेंशियल है दोनों का। अब यहाँ पे हम इन दोनों Q1 Q2 को इक्वेट कर सकते हैं, which implies C one V will be equal to C one plus C two, C two, V dash, which implies जो आपका वी डैश आया वो हो गया C one divided by C one plus C two multiplied by V, अपना फाइनल आंसर हो गया। सो बेस्ड ऑन दिस हम कह सकते हैं कि option number B would be the right choice.